हेलो दोस्तों अरद्दैरेस अगेडमी की यूटूब चनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों राजस्तान में आई जूते सभी परतियों की परिक्षाओं के लिए नया राजस्तान बुगोल के टोपिक वाइस टोप अतीम है तोपूर्ण परिस्नों की सिरीज श्टार्ट की गई है जिसमें आज दोस्तों अपना सात्वा नंबर का चेप्टर है जिसका नाम है राजस्तान की कर्शी फसले दोस्तो राजस्तान की करशी फसलों से समंदीत आज मैं आपको टॉप सो प्रसन है वो बताने वाला हूँ और दोस्तो ये नवगठित जिलो के अनुसार ये प्रसन है सांदार प्रसन है और अगर आपने पिछली जो च्छे कलासे हैं वो नहीं देखिया है तो आप प्ले लिस्ट में जाईए वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा और फोल्डर का नाम है दोस्तो नया राजस्तान बुगॉल टोपिक वाइस प्रसन के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा तो आप वहाँ जाकर पिछली कलासे हैं वो जरूर देखें और अरद्देरस अकेडिमी की यूट्व चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब जरूर करें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राजस्तान की करशी फसलों से समंदित देखें पहला प्रस्त सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ दोस्तो करशी को मानसून का जुआ का जाता है क्या का जाता है मानसून का जुआ मैदानी भागों को करशी का हर्दे इस्तल का जाता है क्योंकि यह सरवादी के उपजाओ होता है यह आपको इसमें याद रखना है ठीक है दोस्तों पहला परस देखिए, राज quantitative के समयं किन फसलों का उतपादन अधिक रहता था? राजस्तान में पर्थम योजना के समय किन फसलों का उत्पादन है वो सरवाधिक रहता था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है खाद्यान फसलों का उत्पादन है वो अधिक रहता था ए नमबर का उप्सन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा खाद्यान फसले कौन कौन स जैसे गेवू बाजरा जवार मक्का जो चांवल ये क्या है ये खाद्यान फसले हैं तो इसमें राइट आंसर ए नमबर उप्शन सही उत्र हो जाएगा आगे देखें निम्न में से किन फसलों के उत्पादन में राज्य में उत्रोदर वर्दी हो रही है बताएए किन फसलों क उत्पादन में राज्य में उत्रोदर वर्दी हो रही है राइट आंसर हो जाएगा वो है तिलहन का तिलहन की दोस्तो वर्दी हो रही है राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्र आगे देखिए राजस्तान में करशी जोतों का ओसत आक तो कितना है तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इस नमबर का option बिल्कुल सभी उत्र हो जाएगा आगे देखे दोस्तों इसमें राजस्तान में जागिर्दारी परता का उंत करने के लिए कानून है वो कब बनाया गया तो यह बनाया गया दोस्तों गुनिस को को सी नंबर का जो उप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्र हो जाएका गुनी सो बावन को यह बनाया गया आगे देखिए इसमें राजस्तान में जागिरदारी एवं विश्वेदारी परता कब समाप्त की गई राजस्तान में जमीदारी यानि की जागिरदारी एवं विश ह्ष Gimme दारी परता है वो कब समाप्त की गई राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तो इसमें गुनीसों गुर्सट में तो इसका और्फ हो जाएगा यह आपको इसमें याद रखना है आगे देखे दोस्तों अपना इसमें शिक्स नमबर का प्रशन राजस्तान का सतकारी अधिनियम कब पास किया गया राजस्तान का सतकारी अधिनियम है यह कब पास किया गया यह पास किया गया दोस्तों गुनी ठीक है आगे देखिए मित्रों इसमें हरित करांती का जनक किसे माना जाता है सभी को पता है हरित करांती का जनक दोस्तों किसे माना जाता है तो दोस्तों नौर्मन ई बॉर्लोक को माना जाता है दोस्तों राजस्त यहां पे हरित करांती का जनक और भारत की बात करें तो दोस् स्वामिनाथन ये भी आपको इसमें याद रखना है ठीक है तो इस प्रेस्ट का राइट आंसर सी नंबर ऑप्सन सही उतर हो जाएगा आगे देखिए विश्व में हरित करांती सरोपर्तम किस देश में लागो की गई तो सरोपर्तम कौन से देश में लागो की गई थी हरित करांती तो दोस्तों वह हैं मैक्षिकों में लागो की गई थी सअरो परतम हर्द करांती विश्व में राइट अंसर यह नंबर option से उतर हो जाएगा आगे देखे इसमें 10 नंबर का प्रियो भारत में हरित करांती का जनक किसे माना जाता है भारत में हरित करांती का जनक माना जाता है से किससे है तो किससे है तो दिस्तो ये हरित करांती से है राइट ऑन्सर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जायेगा आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 12 नमबर का प्रेशने पेकेज प्रोग्राम का सम्मध किस्से है पेकेज प्रोग्राम का जो सम्मध है वो किस्से है तो दोस्तों ये भी हरित करांती से सम्मधित है दोस्तों पेकेज प्रोग्राम तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है इसमें सी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर यह आपको इसमें याद रखना है यह प्रेशन है वो ज़्यादा इंपोडेंट है और सभी परिक्षाओं के लिए यह मैतोपून है राजस्तान की टीक है सबसे पहले मां आपको बता देता हूं दोस्तों हरित्क्रांटि जो सब्द है यह दिया था किसने विलियम गॉड में यह अनक यकषः सब्द दिया था मैं सरवाधिक लाब कौन सी फ़सल को दिया गया इस अरीट कあーnti में तो गेंव और चांवल खो ठीक है और सरवाधिक खानि हुई है वो दोस्तों मोटे अनाज खो सरवाधिक खानी हुई है जैसे मक्हा बाजरा को ठीक है यह आपको इसमें याद रुखने है तो इसमें इसका ररी हो जाएगा सी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखिए दोस्तों भारत में हरित करांती के अंतरगत गहन कर्शी च्छेत्री कारेकरम कब लागू किया गया यह लागू किया गया दोस्तों कब तो गुनी की गई तो संपून रूप से कब लागू की गई तो यह लागू की गई थी दोस्तों कब गुनी सो चाशट शट में यह संपून रूप से लागू की गई ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए भारत में हरित करांती में कितनी खाद्यान फसले समिलित की गई तो कितनी खाद्यान फसले समिलित की गई तो दोस्तों टोटल इसमें च्छे खाद्यान फसले हैं वो समिलित की गई थी हरित करांती में तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नमबर का उप्शन बिल्कुल सह उत्तर हो जाएगा आगे देखे भारतिया हरित करांती में निम्न मेंसे कौन सी फसल सम्हिलित नहीं है तो कौन सी फसल है वो सम्हिलित नहीं है भारतिया हरित करांती में तो दोस्तों यहां पर देखे राई राई है यह भारतिया हरित करांती में सम्हिलित फसल नहीं है बाकी गहूंचावलमक का है तो इसका राइट आंसर हो जायागा इसमें डी नंबर उप्सन बिलकुल से इत्र आगे देखे बारत में हरित करांती में निम्न मेंसे कौन सी फसल सम्मिलित नहीं है तो कौन सी फसल है वो सम्मिलित नहीं है तो यहां पर देखिए दोस्तो इसमें तारा मिरा की जो फसल है वो दोस्तो इसमें सम्मिलित नहीं है बाकी बाजरा, जौार, रागी ये फसले हैं ये इसमें सम्मिलित है ठीक है राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है सी नमबर का जो अप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर है देखिए कौन कौन सी फसले है छे जिसमें से चावल है गेहू है मक्का है रागी है बाजरा है और जौार ये छे फसले हैं वो समेलित की गई थी फसलों का रहा राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा तो दोस्तों गेहूं और चावल का सरवादिक उत्पादन रहा ए नमबर का जो अप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें गुनिस नमबर का प्रेसन है किसे राजे में हरित करांती सरवादिक सफल रही कौन से राजे में हरित करांती सरवादिक सफल रही सफल रही तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें पंजाब में जो हरित करांती है वो सरवादिक सफल रही बी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखे हरित करांती के परमुकुद्देशे क्या रखे गए हरित करांती के जो परमुकुद्देशे हैं वो दोस्तो क्या क्या रखे हो जाएगा आगे देखिए निम्न में से पीली करांती का समंद्ध किस्से है दोस्तों स्वेथ करांती का नाम आपने सुना होगा ठीक है ऐसे ही पीली करांती है तो पीली करांती का समंद्ध है वो किस्से है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सरसों से ठीक ह जो तिलहन से भी माना जाता है ये पिली करांती, अगर उप्षन में तिलहन आ जाए तो इसमें आपको वो करना है, ठीक है, जैसे हरित करांती है, ये खाद्यान फसलों से समंदित है, स्वेत करांती है, दोस्तों ये तिलहन उत्पादन से है, पिली करांती है, ये तिलहन उत् पादन से समझधित है और इस सब आपको यादर रख़ने है राइट रो दाएगा इसमें बुरी क्रांटी का समद्द किस्वे है बुरी क्रांटी का जो राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का जो ऑपशन है वो इसका बिल्कुल सही उतर है आगे देखे गुलाबी करानटी में किसके उत्पादन का लक्से रखा गया राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जींगा का C number का जो option है वो इसका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा जींगा का लक्से रखा गया आगे देखे गोल्डन फाइबर किसे का जाता है दोस्तों गोल्डन फाइबर है ये किसे का जाता है ये का जाता है किसे तो जूट को गोल्डन फाइबर का जाता है B number का जो option है वो इसका बिल्कुल सही हो जाएगा या आपको इसमें याद रखना है ठीक है आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 25 नमबर प्रेस ने एक ही खेत में एक समय पर दो या अधिक फसल का उत्पादन करना क्या कहलाता है एक ही खेत में एक समय पर दो या दो से अधिक फसल उत्पादन करना क्या कहलाता है तो दोस्तों ये कहलाता है क्या मिस्रित फसल कहलाता है क्या कहलाता है मिस्रित फसल कहलाता है राइट आंसर हो जाएगा इसमें C number का option राइट आंसर आगे देखें निम्न में से पहाडी डलान पर अपरदन को रोकने के लिए कौन सी करशी पद्दती अपनाई जाती है यह आपको इसमें याद रखना है अच्छा प्रस्न है यह यह भी आपको इसमें याद रखना है आगे देखें दोस्तो अपना इसमें राजस्तान में पान की खेती सरवादिक कहां की जाती है तो यह की जाती है दोस्तो करोली के अंदर पान की खेती की जाती है डी नमबर का उप्सन सही उतर हो जाएगा आगे देखें इसमें राजस्तान के करोली जिले में की जाने वाली सोरी राजस्तान के करोले जिले में की जाने वाली पान की खेती इस्तानिय रूप से क्या कहलाती है तो इस्तानिय रूप से पान की खेती को करोले जिले में क्या बोलते हैं तो दोस्तों वहाँ पर उसको बोलते हैं बाजेडा क्या बोलते हैं बाजेडा बोलते हैं तो इसमें को जलाकर की जाने वाली इस्तानांतरित कर्शी को राजस्तान में क्या नहीं कहते हैं तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों क्या नहीं कहते हैं तो दोस्तों देखिए चिमाता भी बोलते हैं दजिया भी बोलते हैं वालरा भी बोलते हैं लेकिन बजा उड़द ये तीनों तो दोस्तों एक ही समय में की जाती है लेकिन यहां पर मौठ इसका राइट आंसर हो जाएगा तो इसमें सी नंबर का जो अप्शन है वो इसका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा यह आपको इसमें याद रखना है अच्छा प्रस्ण है यह भी और काफी ब व्टीत रखना है उनालू ठीका है उनालू बोलते हैं रभी की फशल कौन कौन सी होती है तो दोस्तों गेहू जो चणा मटर मसूर मेथी इसब गोल, जीरा, दनिया, लसन, अद्रक, हल्दी, सरसों, तारमिरा, अफीम, अर्सी, तंबाकू, ये क्या है? ये दोस्तो रभी की फसल है, क्या है? रभी की फसल है, ठीक है? तो यहां पर इस प्रेसन का राइट आंसर हो जाएगा, अब देखिए इसमें से कौन सा है? आपको पता चल गया होगा, यहां पर तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, मसूर, मसूर क्या है? तो ये दोस्तो रभी की फसल है, तो इसमें राइट आंसर सी नमबर उप् मुलते हैं तो दोस्तों स्सीहें और वो सह चाओनों सो आजा एक डीन पर का बिल्कूल सही उत्र है है उस करद जो चना सरसू मतर मसूर सौफ दनिया आदी किस मौसम की फसले है तो दोस्तो जो चना सरसू मतर मसूर सौफ दनिया ये दोस्तो कौन से मौसम की फसले है तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें ये दोस्तो रभी की फसले है तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा यह दोस्तों यहाँ पे आप रभी कर लेना तीक हैं? यह रभी की फसले है यह उजो चना, मसूर, मसूर मेती इसब गोलजीरा, दनिया, लसन, अदरक, सरसों यह सभी क्या हैं? यह रभी की फसल है तो इसमें राइट आंसर आप रभी कर लेना डी नमबर का उपसन रभी आगे देखें इसमें निम्न मेंसे किस फसल को शालू की फसल कहते हैं? शालू की फसल बोलते हैं वो खरीब की फसल को बोलते हैं तो इसमें right answer a number का option बिलकुल सही उत्तर और उनाल्दू बोलते हैं रभी की फसल को ठीक है आगे देखें निमन में से किस फसल का उत्पादन कलम रोपन के माद्यम से किया जाता है तो कलम रोपन के माद्यम से दोस्तों किया जाता है तो इसका right answer हो जाएगा वो है गन्ना तो इसमें C number का जो option है वो इसका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा तो आगे देखें दोस्तों अपना इसमें कल्यान सोना सोना लिका लाल बहादूर सर्बती मंगला आधी किस फसल के किसमे है कल्यान सोना, सोना लिका, लाल बादूर, सर्बती, वा मंगला, आदी किस फसल की किसमे है तो ये दोस्तों गेहूं की किसमे है तो इसमें D नमबर का उप्सन राइट आंसर हो जाएगा गेहूं की किसमे है आगे देखिए रवी की फसले और क्या कहलाती है रभी की फसलें और क्या कहलाती है तो दोस्तो इसका राइट अंसर हो जाएगर रभी की फसल को कहते हैं उनालू क्या बोलते हैं रभी की फसल को तो दोस्तो उनालू बोलते हैं या आपको इसमें याद रखना है आगे देखेए इसमें 49 नमर का प्रशन है राजस्तान में गेहूं का सरवादी कुद्पादन वर्तमान में किस जिले में होता है बताइए राजस्तान में गेहूं का सरवादी कुद्पादन वर्तमान में किस जिले में होता है राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों श्री गंगानगर में B नमबर का उप्षन सही उतर हो जाएगा आगे देखिए निम्न में से छाच्या रोग किस फसल का रोग है निम्न में से छाच्या रोग है यह कौन सी फसल का रोग है right answer हो जाएगा वो है दोस्तो गेहूं का ये रोग है C number का option बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे राजे में जो का उत्पादन वै छेतरफल सरवादी के किस जिले का है राजे में जो का उत्पादन वै छेतरफल सरवादी के किस जिले का है right answer हो जाएगा वो है दोस्तो जैपूर का तो इसमें ए नमबर का option बिलकुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे काग्या रोग किस फसल से समंदीत है काग्या रोग है ये कौन से फसल से समंदीत है तो दोस्तों ये जो से समझ दीता है काग्या रोग ए नमबर का उप्सन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखे वर्तमान में बाजरे का सरवादिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है तो बाजरे का सरवादिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है तो वो है दोस वो है दोस्तों बोयाबाड मेर में जाता है लेकिन सरवादिक उत्पादन होता है अलवर में ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शी नमबर ओप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखिए राज्ये के किस भाग में मक्का का उत्पादन अधिक होता है मक्का का बारतीय समनवीत जमार अनुसंदान के अंह Inner कहा पर इस्तित है रहे तो यह इस्तित नहीं तो यह यह वल्लब नगरं में एक Inter twins भार कौब ढिकुर चाहे करा अजमिर का ल कीरिए आगे देखिए राजस्तान में चावल किस मोसम की फसल है तो चावल है ये कौन सी मोसम की फसल है तो ये दोस्तों खरीब की फसल है चावल जून जुलाई से दोस्तों सितंबर अक्टुमबर तक ये बोई जाती है तो इसमें इस प्रैस्न का राइट अंसर हो जाएगा ये खर तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बांसवाड़ा का तो इसमें डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखिए सफिद्धा तथा लकड़ा नमक किसमें निम्न में से किस पसल की है बताइए चार उप्शन आपके सामने है जल्दी से देखिए और चार उप्शन आपके सामने है जल्दी से देखिए देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चांवल ठीक है यह चांवल की किसमें है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है यह नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाए में आगे देखिए इसमें के राजस्तान में चने निम्न मैं से स्थेत्र नीमिस रुपात सथ हूँ यह सव रेगा नूम्बर का ओप्शन बिल्कुल सह्लिखेस्र का अजी नक्वी मैं आपको बताए oven बाताईए राज करने किस फश्लं की उन्नत किसम है तो इसका राइट आंसर वह है दोस्तों जो कि यह उन्नत किसम है सी नंबर का उपसंझ्जा के लोगा आगे देखांए राजस्तान में मटर उत्पादन में पर्थमिस्तान पर कौन सा जिला है मटर उत्पादन में पर्थमिस्तान पर कौन सा जिला है तो वो है दोस्तो जैपूर ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए इसमें राजस्तान में मसूर का उत्पादन सरवादिक कहा होता है तो मसूर का उत्पादन सरवादिक होता है दोस्तों ये बुंदी जिले में होता है कहा पर होता है बुंदी में होता है मसूर का सरवादिक उत्पादन आगे देखें राजस्तान के किस जिले में मोट का उत्पादन अधिक होता है तो मोट का उत्पादन है वो सरवादिक होता है दोस्तों बताइए चूरू में होता है दोस्तों मोट का उत्पादन सरवादिक है सी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा यह आपको इसमें याद रखना है आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें राष्टिये फसल विकास प्रियुजना कब संचालित की गई राष्टिये फसल विकास प्रियुजना है ये कब संचालित की गई ये संचालित की गई दोस्तों गुनी सो अठासी नावासी में?, गुनी ders08when में दोस्तो ये राष्टी फसल विकास पर्युजना है। ये शुरू की गई ठीक है। और गुनी सो चॉन्तर प्छेतर दोस्तो दलन विकास का करिक्रम है वह शुरू की गई थी और उसी के स्तान पर realized केरे सरकार ने दोस्तो तो राश्ट्ये दलन विकास परियोजना चंकाल की गुनी 4889 में इस प्रस्ष्ण कर राइटła अंशर शी नंबरं का उप्षन बिलकुल से उत्र हो जाएगा अठावन नमर का प्रस्टना इसमें देखे राष्टे दलन विकास परियुजना में केंदर तथा राज्य का खर्च अनुपात कितना है बताईए यहां पे पूछा गया है दोस्तों राष्टे दलन विकास परियोजना में केंदर और राजे का खर्चन उपाद कितना है तो इसका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें 60, 40, डी नमबर का जो उप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखें निम्न में से दलन फसल नहीं है तो दलन फसल है वो कौन सी नहीं है तो दोस्तों यहां पे देखें बाटला, तूर, मोट यह तिनों है वो क्या है यह दलन फसले है यहां पर राई है यह दलन फसले नहीं है दोस्तों दलन फसले कौन कौन सी है चना, मुंग, और ये क्या है दलन फसले है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नमबर का उप्शन सहीटर राई आगे देखिए इसमें राई किस परकार की फसल है तो दोस्तो राई है ये कौन से परकार की फसल है तो ये फसल है दोस्तो कौन से परकार की तो ये दोस्तो तिलहन फसल है कौन सी फसले हैं तिलहन फसल है राई अलसी रतन जोत सोयाबीन तिल मुफली सरसों तारा मीरा सूरिय मुखी ये क्या है तिलहन फसले हैं तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का उपसन बिल्कुल सही उतर आगे देखिए राजस्तान में मुफली उत्पाद करने वा The ler और तो वह है दोस्तों इसमें यह फिसका राइट आनसर दाएगा बी नंबर का उपसन बिल्कुल सही उतर तीकए पेले जैपुर है वह प्रतमिस्तान पर था ऑर्तमान में बिकानेर जिला है थो प्रतमिस्थान पर है अगे देखिए इसमें गाराजस्तान का रा सरा एक नामकिस्तान है वहाँ पर दोस्तो राजस्तान में अच्छी मुपली उत्पादन के कारण है इसे राजस्तान का राज कोट कहते हैं राइट ऐंसर हो जाए का इसमें ए नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखे बारत में सरसों उत्पादन में पर्थमिस्तान किस राजे का है पर्थमिस्तान है वो दोस्तों राजस्तान का है इसमें पर्थमिस्तान सरसों उत्पादन में सी नंबर उप्सन राइट आंसर आगे देखे बारत की लगबग कितनी सरसों किस मोसम की फसल है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा यह रभी की फसल है सरसों तो इसमें ए नंबर का उप्सन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा यह आपको इसमें याद रखना है ठीक है सरसों रभी की फसल है आगे देखिए इसमें सफेद रोली किस फसल का रोग ह सफेद रोली है, यह कौन सी फसल का रोग है यह आपको इसमें बताना है। देखें, छार उप्षन आपकी सामने हैं, तो बनला के लिए को सर्सो का रोग है सफेद रोली, B नमबर का औप्षन बिल्कुल सभीतर हो जाएगा। सिक्ष्टी शेवन नमबर प्रश्ण इसमें देखिए राजस्तान में वर्तमान में सर्षो का सरवादिक उत्पादन किस जिले में होता है सर्षो का उत्वादन है वो सर्वादिक दोस्तों अलवर में होता है कहां पर होता है अलवर में तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर उप्शन बिल्कुल सही उतर अलवर में आगे देखिए राष्टिय सर्षो अनुसंदान केंदर कहां पर इस्तित है यह तो सभी को बरतपुर में राष्टिय सर्षो अनुसंदान केंदर इस्तित है और तबीजी अजमेर केंदर दोस्तों बीजीय मसालों से संबंदित है केंदर है और बाजरा अनुसंदान केंदर बाडमेर में है चावाल अनुसंदान केंदर बासवाडा में है मक्का अनुसंदान केंदर वल्लब नगर उदैपूर में है इसबगोल अनुसंदान के अंदर जोदपूर में है राजे कर्शी अनुसंदान के अंदर दुरगापुरा जेपूर में है खजूर अनुसंदान के अंदर बीचावालच बिकानेर में है ठीक है काजरी जोदपूर में आफरी जोदपूर में ये भी आपको इसमें याद रखना है ठीक है आगे देखिए इसमें सेवर नामकिस्तान काँ पर है अभी मैंने आपको बताया दोस्तों सेवर नामकिस्तान है वो काँ पर है भरतपूर में है आगे देखिए निम्न में से कौनशी फसल दलहन तथा तिलहन गुणवाली है बताइए अच्छा प्रस्ण है चार उप्शन आपके सामने है जल्दी से सोचे क्या होगा इस प्रस्ण कराइट अंसर तो दोस्तों देखिए इसमें सोयवीन है यह दोस्तों दलहन और तिलहन दोनों गुणवाली है यह नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखिए इसमें सोयबीन किसका परमुक्सर होता है बताइए तो दोस्तों सोयबीन है ये किसका परमुक्सर होता है तो ये प्रोटीन का परमुक्सर होता है डी नंबर का उप्सन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए राजस्तान के कौन से भाग में सोयबीन का उत्पादा नदिक हो आगे देखिए इसमें राजस्तान में सोयावीन उत्पादन की दरस्टी से पर्थम जिला कुन सा है? तो पर्थम जिला है दोस्तो इसमें जहलावाड तो इसमें राइट आंसर ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा. आगे देखिए 74 नमबर का प्रेस ने निमन में से किस फसल का उप्योग रेशा प्राप्त करने में तथा तेल प्राप्त करने के लिए किया जाता है? सी नमबर उप्सन राइट आंसर आगे देखिए राजस्तान में अलसी का सरवादिक उत्पादन तथा चेतरफल किस जिले का है तो दोस्तों सरवादिक उत्पादन और चेतरफल अलसी का राजस्तान में कौन से जिले का है राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें न रजस्तान में तिलका सरवादीक उत्पादन सचहतरपल किस जिले का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इसमे जालोर शिरोई बार्ड मेर में, एसमें C नंबर, sorry, D नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उतर हुजाएगा आगे देखेश में तिलन उत्पादन कारिकरम में केंदर और राज्य का आर्थिक सयोग कितना है तो आर्थिक सयोग है वो है दोस्तो इसमें 695 का एह नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखेए सिट्रल्स कोलो सिथन्स किस पर्चलीद फसल का नाम है सिट्रल्स कोलो सिथन्स किस पर्चलीद फसल का नाम है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इसमें इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है इसमें तुमबा डी नमबर का जो उप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे तुम का उप्योग पसु आहार मुरब्बा बनाने में दवाई बनाने में किया जाता है बताइए निम्न में से किस फसल के फूलो का उप्योग पसु आहार मुरब्बा बनाने में दवाईयां बनाने में किया जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें तु तुम्बा के फलों को बकरी आर के रूप में खाती है फलों का गुद्दा मुरबा बनाने में यूज किया जाता है और दवाईयों और पसु आर में भी परियुक्त होता है ठीक है यह आपको इसमें याद रखना है आगे देखिए इसमें तुम्बा फसल किस रूप में होती ह तुम्बा फसल है, वो कौन से रूप में होती है? तो यह होती है दोस्तों, बेल के रूप में होती है, तो इसमें, सी नम्बर का उप्जन राइट अंसर हो जाएगा, आगे देखे, निम्न में से किस फसल के बीजों के तेल का उपयोग सनेहक तेल तथा परसाधन सामगरी के वो है दोस्तो इसमें जो जोबा सी नंबर का जो अप्शन है वो इसका बिलकुल से उतर हो जाएगा जोबा आगे देखिए सूरज मुकी किस मौसम की फसल है सूरज मुकी है ये कौन से मौसम की फसल है तो दोस्तों ये रभी की फसल है सूरज मुखी ठीक है याद रखना ये रभी की फसल है तो यहाँ पर D-Number का उपशन कर लेना सूरज मुखी है ये रभी की फसल है आगे देखिए इसमें राजस्तान में जो जोबो का उत्पादन किस छेतर में किया जाता है तो जो जोबो का उत्पादन है वो सरवादिक है कौन से छेतर में किया जाता है राइट अंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें बताए कौन सा तो वो है दोस्तो रेगिस्तान में कि leisure है तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा एइस नमबर का option बिलकुल सईयोतर हो जाएगा यह आपको इसमें रहत रखना है आगे देखिए किस फसल को बनिया भी कह जाता है यानि की कौन सी किसम है किस फसल की किसम है नर्मा किसम किस फसल की किसम है तो दोस्तों ये कपास की किसम है नर्मा ये नंबर उप्शन सही उतर हो जाएगा आगे देखिए कपास के बीज क्या कहलाते हैं कपास के बीज दोस्तों क्या कहलाते हैं तो दोस्तों ये कहलाते हैं बिनोला सी नंबर option right answer हो जाएगा बिनोला आगे देखिए राजस्तान के स्री गंगानगर हनुमानगड तथा बासवाड़ा जिलो में किस किसम के कपास की खेती की जाती है तो किस किसम के कपास की खेती की जाती है तो वह है दोस्तों American कपास की खेती की जाती है सी नंबर का उप्शन राइट अंसर हो जाएगा आगे देखिए राजस्तान में कपास का सरवादी कुद्पादन कहा पर होता है तो राजस्तान में कपास का सरवादी कुद्पादन है वो कहां पर होता है तो यह होता है अनुमानगड में यह नंबर का उप्शन सही साथा किसे कहते हैं साथा बोलते हैं तो इसमें राइत आटीर इघर q li लाल शडन रोग सामने तक पह सल का रोग है तो यह दोस्तों गन्य का रोग है ये लाल सड़न रोग तो इसमें ए नमबर का उपसन बिल्कुल से उतर हो जाएगा आगे देखिए गन्ना किस मोसम की फसल है तो दोस्तों गन्ना है ये वार्षिक मोसम की फसल है तो इसमें राइट आंसर ए नमबर उपसन से उतर हो जाएगा आगे देखिए गन्ना क्या है त तो दोस्तो गना काफी बार प्रिक्षा में पुछा जा चुका है गना क्या है तो गना एक गास है तो इसमें बी नमबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा गना एक गास है अगे देखिए गना कब बोया जाता है तो दोस्तो गना है ये कब बोया जाता है तो ये बोया जा बी नमबर उपसन सही उतर हो जाएगा आगे देखिए अफीम किस मौसम की फसल है अफीम कौन से मौसम की फसल है तो यह दोस्तों खरीब की फसल है अफीम बी नमबर उपसन राइट आंसर हो जाएगा आगे देखिए अफीम पोदे के किस बाग से पराप्त होती है अफीम कौ पकाफल है वो क्या कहलाता है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों डोडा इसमें यह नंबर का उप्शन है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा रफिम का पकाफल क्या कहलाता है डोडा कहलाता है तो दोस्तों प्रसना आपको कैसे लगे कम जा भारत